हेलो फ्रेंड्स, कल विजयादशमी के दिन पूरे सोशल मीडिया पर यदि किसी बात की चर्चा थी तो वो चर्चा थी कि सहारा ने वर्सोवा वाले ज़मीन का डील कर लिया है। जी हाँ दोस्तों, जो खबरें सोशल मीडिया के द्वारा आ रही है उसके अनुसार सहारा और ओबेराय रियल्टी के बीच वर्सोवा वाले ज़मीन जो 106 एकड़ की थी उस पर 6000 करोड़ रुपए की एक डील हुई है। ज्वाइंट वेंचर बन चुका है, उस पर सिग्नेचर हो चुका है। यह दावा सोशल मीडिया के में कुछ चैनल कर रहे हैं। बाकायदा इसके कुछ फोटोग्राफ्स भी जारी किए गए हैं, आप स्क्रीन पर वो फोटोग्राफ्स देख सकते हैं। आगे भी हम लोग इस पर चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग मुख्य रूप से बात करेंगे कि आखिर क्या सच में यह डील हुई है और यदि यह डील हुई है तो आने वाले समय में इसके क्या प्रभाव पड़ेंगे सहारा और सहारा के निवेशकों पर। क्या सहारा के निवेशकों को इस भुक्त इस डील से कोई भुगतान मिलने जा रहा है? साथ ही साथ इस डील की जब खबरें आने शुरू हुई तो आखिर ऐसा क्या कारण हुआ कि सोशल मीडिया पर बवाल मच गया। पूरी खबर की पड़ताल हम लोग आज करेंगे। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अधिक से अधिक शेयर और लाइक करना ना भूलें। दोस्तों, कल विजयादशमी थी, ऐसे में उम्मीद थी कि कहीं ना कहीं सहारा निवेशकों के लिए कोई अच्छी खबर मिल सकती है, क्योंकि क्यों ना हो बुराई पर अच्छाई की जीत का कल दिन था। ऐसे में कल सुबह से ही एक खबर आनी शुरू होती है सोशल मीडिया पर। हालांकि इस खबर की पुष्टि अभी तक ना तो सहारा मैनेजमेंट ने किया है और ना ही ओबेराय ग्रुप ने किया है, लेकिन सोशल मीडिया पर इसके तमाम फोटो पड़े हुए हैं और दावा किया जा रहा है कि सहारा मैनेजमेंट और ओबेराय रियल्टी के बीच वर्सोवा वाला जो प्लॉट था 106 एकड़ का, उस पर ज्वाइंट वेंचर के लिए डील फाइनल हो चुकी है, हस्ताक्षर हो चुके हैं और यह डील 6000 करोड़ रुपए में फाइनल की गई है। यह दावा मेरा नहीं है और ना ही मैं इसकी पुष्टि करता हूं, लेकिन जो खबर सोशल मीडिया में चल रही है उसकी जानकारी आप लोगों तक को होना चाहिए, इसलिए मैं यह वीडियो बना रहा हूं। एक से दो दिनों में हो सकता है कि इसके सच्चाई सामने आए, हो सकता है अगर यह सही में डील हुई है तो अच्छी खबर है, और यदि पूर्व में जिस प्रकार से कुछ लोगों के द्वारा फर्जी खबरें उड़ाई जाती रही है, अगर यह भी उसी प्रकार का एक प्रोपोगंडा है तो इसे कुछ मिलने वाला नहीं है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का आदेश था कि चार हफ्ते में आपको वर्सोवा वाले ज़मीन पर ज्वाइंट वेंचर बनाकर उसका पेपर सुप्रीम कोर्ट में दाखिल करना था। चार हफ्ते से ज़्यादा का समय बीत चुका है, लेकिन अभी भी अगर आप वो सहारा और सेबी के कंटेम्प्ट केस के केस डिटेल में जाएंगे सुप्रीम को सुप्रीम कोर्ट के वेबसाइट पर, तो अभी तक सहारा की तरफ से कोई ऐसी फाइलिंग नहीं दिख रही है सुप्रीम कोर्ट के वेबसाइट पर। तो हो सकता है कि कल यह डील फाइनल हुई हो और आज कल में सहारा सुप्रीम कोर्ट में फाइल करे इसकी डिटेल, लेकिन फिलहाल अभी तक कोई भी ऐसा एविडेंस सामने नहीं आया है जिससे कि यह साबित हो सके कि यह डील हुई है, क्योंकि ना तो अभी तक सहारा ने इसको लेकर कोई खबर दी है और ना ही ओबराय रियल्टी ने इसको लेकर कोई खबर दिया है और ना ही महाराष्ट्र के भी किसी अखबार में इसको लेकर कोई खबर नहीं छपी है। खैर जो भी हो, जो लोग यह दावे कर रहे हैं कि वर्सोवा वाले लैंड पर 6000 करोड़ रुपए की डील हो चुकी है, उन लोगों को बधाई, और यदि सही में डील हुई है तो पूरे सहारा ग्रुप को भी बधाई। अब हम लोग आते हैं, बात करते हैं कि जिस वर्सोवा वाले प्लॉट की कीमत 2012-13 में सहारा ग्रुप 20,000 करोड़ रुपए बता रहा था और आज के समय में दावा कर रहा था कि उसकी कीमत 1 लाख करोड़ से भी ज़्यादा है, तो ऐसे में सिर्फ 6,000 करोड़ रुपए में डील किया जाना कहीं ना कहीं कोई संशय तो पैदा करता है। खैर जो भी हो, डील तो हो रही है और जब डील हो रही है तो सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश था कि अगले 9 महीने में 10,000 करोड़ रुपए सुप्रीम कोर्ट में जमा करने हैं, तो कहीं ना कहीं उस दिशा में बढ़ता हुआ यह डील दिखता है। तो ऐसे में उम्मीद की जानी चाहिए कि सहारा अभी तक जो खबरें आ रही है कि सहारा ने अभी तक जो 1000 करोड़ रुपए जमा करना था 4 हफ्ते के भीतर उसको जमा नहीं किया है, लेकिन यदि यह डील पक्की हो गई है तो कहीं ना कहीं आने वाले 2 से 3 दिनों में सहारा सुप्रीम कोर्ट में 1000 करोड़ रुपए जरूर जमा करेगा। सुप्रीम कोर्ट का आदेश था कि एक एस्क्रो खाते में उस पैसे को जमा किया जाए। एस्क्रो खाता वो होता है जो जो खाता ना तो सहारा का होता है ना सेबी का होता है, एक थर्ड पार्टी का खाता जिसमें कि वो 1000 करोड़ रुपए जमा करने का आदेश सुप्रीम कोर्ट ने जारी किया था, जो अभी तक नहीं हुआ है। लेकिन जब यह डील की खबर आ रही है कि कल यह डील हो चुका है, तो ऐसे में उम्मीद की जानी चाहिए कि आने वाले 1 से 2 दिनों में उस खाते में 1000 करोड़ रुपए जमा कर दिया जाएगा। साथ ही साथ 1 से 2 दिनों में अगर यह डील हो चुकी है तो इसकी डिटेल सहारा ग्रुप के द्वारा सुप्रीम कोर्ट में जरूर फाइल की जाएगी, तब सारी की सारी सच्चाई सामने आएगी। फिलहाल अभी तक किसी भी ग्रुप के द्वारा इसकी सच्चाई को सामने नहीं लाया गया है। हालांकि सोशल मीडिया पर कुछ लोगों के द्वारा, कुछ चैनल के द्वारा इस खबर को काफ़ी जोर शोर से चलाया जा रहा है कि डील फाइनल हो चुकी है। कुछ फोटोग्राफ्स हैं, आप भी देख सकते हैं, तो लगाए जा रहे हैं, चलाए जा रहे हैं। हालांकि मैं इसकी पुष्टि नहीं करता हूं कि ये फोटोग्राफ्स कल के हैं या फिर पहले के हैं। जो चल रहा है सोशल मीडिया में मैं आपको वही दिखा रहा हूं। अब हम लोग आते हैं कि आखिर इस डील से निवेशक को क्या मिलेगा। तो इस डील से निवेशक को कुछ नहीं मिलने जा रहा है, मिलेगा तो सिर्फ झुनझुन्ना, क्योंकि इस डील के बाद जो भी पैसा मिलेगा सहारा ग्रुप को, वो सारे पैसे उस एस्क्रो खाते में जमा होने वाले हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश से बनाया गया है, जो कि उसी पा-, पार्ट का, उसी डील, उसी पैसे का हिस्सा है जो पच्चीस हजार करोड़ रुपए आज से दस साल पहले सुप्रीम कोर्ट ने जमा करने का आदेश दिया था। तो जो भी पैसा आएगा इस डील के उपरांत वो सारा पैसा उस खाते में जमा होगा। तो इससे निवेशकों को कुछ नहीं मिलने जा रहा है। जो लोग यह बोल रहे हैं सोशल मीडिया पर, शायद उन्हें अपनी भाषा पर कंट्रोल होना चाहिए, या फिर शायद उनकी तमीज़ यही है, या फिर उनकी परवरिश का नतीजा है कि वो आज आम निवेशक को बोल रहा है कि कटोरा लेकर भीख मांग रहे हैं, कटोरा लेकर खड़े हैं। तो ऐसे लोगों को सोचना चाहिए कि आपकी शिक्षा दीक्षा किस सोसाइटी में हुई है, किस तरह से हुई है। जब आप आम निवेशक, जो कि गरीब निवेशक है, जिसने अपनी पाई पाई जमा किया है सहारा ग्रुप में, और जो कानूनी रूप से अपना पैसा लेने जाता है, तो आज आप उसका मजाक उड़ा रहे हैं, खिल्ली उड़ा रहे हैं कि वो कटोरा लेकर लाइन में खड़ा है। आपको शर्म आनी चाहिए ऐसी भाषा का प्रयोग करते हुए। खैर, निवेशक को इस डील से कोई कुछ नहीं मिलने जा रहा है। जब तक डील की सच्चाई सामने नहीं आएगी तब तक कुछ भी कहना बेमानी होगी। चूँकि यह खबर पूरी तरह से कल दिन भर चलते रहा सोशल मीडिया में, इसलिए मैंने सोचा कि कहीं ना कहीं आप जो दर्शक मुझ पर विश्वास करते हैं, ट्रस्ट करते हैं, आपको भी बताया जाए कि आखिर चल क्या क्या रहा है। तो आने वाले दिनों में उम्मीद की जानी चाहिए कि जब इस कंटेम्प्ट केस की सुनवाई जो तीन जजेज कर रहे थे उसकी सुनवाई होगी, तो उस दिन सारी बातें सामने खुलकर जरूर आ जाएगी, क्योंकि चार हफ्ते का समय था और इसी महीने सुनवाई होने वाली है। हालांकि अभी डिटेल नहीं मिल पाया है, जैसे ही डिटेल मिलेगा सुनवाई का मैं आपको बताऊंगा। तो उस सुनवाई में सारी पोल पट्टी खुल जाएगी कि क्या सच्चाई है इस डील की, कितना पैसा मिल रहा है या फिर नहीं, जो नहीं हुआ है। फिलहाल अभी तक तो उस की कोई फाइलिंग नहीं दिख रही है। उम्मीद की जानी चाहिए कि जो अच्छा जो होगा सहारा निवेशकों के लिए अच्छा ही होगा। हमें तो पॉजिटिव सोचना है, निगेटिव सोचने से कोई फायदा नहीं होने वाला। बहरहाल सहारा का अभी जो खबर आ रहा है उसके हिसाब से आने वाले दिनों में और दुर्गति होने की खबर है। कारण कारण यह है कि निवेशकों के द्वारा अब जगह-जगह पर एफआईआर किए जा रहे हैं और बढ़ती एफआईआर को देखते हुए ही भारत सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में आईए लगाया है कि सहारा के ऊपर जितने भी हाई कोर्ट और उपभोक्ता फोरम या दूसरे जो अधीनस्थ न्यायालय हैं उन सब के मुकदमों पर स्टे दिया जाए। तो कहीं ना कहीं सहारा ग्रुप का भारत सरकार के साथ मिली भगत और साठगांठ दिखती है। हालांकि जब आईए का डिटेल सामने आएगा तो ही पता चलेगा कि आखिर भारत सरकार ने ऐसा मांग क्यों किया सुप्रीम कोर्ट से कि सभी केसों को स्टे ऑर्डर दिया जाए सहारा के खिलाफ जितने मामले चल रहे हैं। फिलहाल जो भी हो, उम्मीद की जानी चाहिए कि जो होगा अच्छा होगा और शीघ्र अतिशीघ्र सहारा के निवेशकों का भुगतान होगा। धन्यवाद दोस्तों।